Guys, I hope आप सब लोग अपना अच्छे से ध्यान रख रहे होगे, मास्क लगा रहे होगे, सारे precautions लगतार ले रहे होगे, और जल से जल वैक्सीन लगवा रहे होगे और उनके दो बच्चे भी हैं, बट अपार्ट फ्रॉम भट फैमिली और विशेश फिल्म्स, उन्होंने और भी बैनर और दूसरे प्रोडक्शन हाउसे के साथ काम किया है, जैसे बालाजी टेले फिल्म्स एंटी सिरीज, सो बात करते हैं, मोहित का जो बचपन है, वो वैसे तो बॉम्बे में ही बीता है, और उनके, मॉम, डैट और उनकी एक चोटी बहन है, जिसका नाम है समाइली सूरी, उनकी मॉम, भट साब की बहन है, और एटीन यर्ज की उमर में ही, मोहित सूरी, भट साब को एसिस्ट करने लगे थे, और विशेश फिल्म्स में काम करने शाद रंधावा को वो अपना lucky mascot भी शायद मानते हैं क्योंकि शाद रंधावा उनकी जिन movies में थे वो movies काफी successful होई और box office पे अच्छा काम करी और उनकी जो mostly movies होती है वो Korean और American movies से inspired होती है या फिर उनका remake होती है उनकी movie में एक और उनकी movies में मैंने एक और commonality देखा है कि उनकी movie में एक जो movie होती है वो simple and straight chronological order में नहीं चलती है बलकि वो उसमें एक time wrap type का होता रहता है parallel चलती रहती है पीछे का time और present का time you know past और present वो साथ में लेके चलते हैं और उसको उन scenes को दिखाते रहते हैं साथ में you you know हाँ मैंने उनकी movie में ये commonality अधिकतर movies में देखी है दूसी चीज उनका बड़ा factor उनका plus point ये है कि उनकी movie के जितने भी गाने होते हैं वो really awesome होते हैं movie शायद एक दो तीन flop भी हो जाए बट मोहित सुरी make sure करते हैं कि उनकी movie का जो music हो वो बहुत ही अच्छा हो और शायद ये उन्होंने विशेश films जब वो भट साब लोग को assist करते हो शायद तभी उन्होंने ये चीज़ सीखी हो क्योंकि विशेश films की भी movie चायए चले ना चले पर गाने हर इनसान को इस movie के याद रहते हैं और एक और common चीज मैंने देखा कि उनकी movie में बहुत ही अच्छे और deep dialogues होते हैं और थोड़ी philosophical और life से related stuff होता है यूनो थोड़ी serious बाते होती हैं उनके movie में और जो वो कोशिश करते हैं कि जो dialogues भी वो use कर रहे हैं वो एकदम like depth वाले और hard hitting dialogues वो use करते हैं ताकि audience को भी बोले वाओ यूनो क्योंकि उनकी movie के अगर आप देखा होगा कि कुछ उनकी movies के कुछ ना कुछ dialogue तो हमें यादी रहते हैं और वो बहुत ही सुन्दर लिखे जाते हैं तो मोहित सूरी ने अपना debut किया था जहर movie से जिसमें इमरान हाश्मी थे और शमिता शेट्टी और उधिता गोस्वामी थी ये movie box office पे average साबित हुई थी और ये एक Hollywood movie जिसका नाम ह out of time उसका remake थी next movie जो उनोंने उनकी release हुई थी वो है कल्योग and कल्योग में उनके साथ कुनाल खेमू थे कुनाल खेमू ने Bollywood में debut किया था you know उस movie में वो adult film industry के against और adult film industry के बारे में थोड़ा सा reflect करने की कोशिश करती है थोड़ी सी controversial movie थी उस time जब ये release हुई थी इसका content थ पूड़ा explicit था और ये movie box office पे hit थी और इसमें इमरान हाश्मी सर का भी रोल था और उनोंने वाकीन फीनिक्स का जो एक character है 8mm movie से उनका character उनसे ही inspired था काफी similar था next उनकी movie थी वो लमे वो लमे stars shiny ahooja and kangna runout वैसे वो लमे जो है वो महेजबट की एक personal movie इसली है क्योंकि इस movie में महेजबट और परवीन बॉबी का जो relationship था वो दिखाने की कोशिश की गई है कि कैसे परवीन बॉबी को बिमारी हो गई थी skinzofrenia and like वो बहुत ही डरती थी और उनके और महेजबट के बीच का क्या relation या romance था वो दिखाने की कोशिश की गई थी खैर ये movie box office पे इतना कुछ कमाल नहीं दिखा पाई थी बट still इसने अपने पैसे recover कर लिये थे और इसके भी गाने काफी awesome थे काफी आज भी हमें इस movie के गाने यान है you know next जो उनकी movie थी वो है राज the mystery मतलब राज राज the mystery continues मतलब राज जो you know पहली राज तो बिपाशा बासु वाली थी बट इसमें उन्होंने फिर से इमरान हाश्मी के साथ और कंगना रनाउट के साथ काम किया था और ये box office पे ये movie ने अच्छा business किया था और बहुत लोग थी इनकी crook you know बीच में आपने सुना था कि Australia में racism और rights होते थे इंडियन्स के against you know इंडियन्स वहाँ पढ़ने जाते थे तो उन पे हमले हुए थे क्रुक इसी subject matter के ओपर थी बढ़ ये box office पे अच्छा कमाल नहीं कर पाई थी इसमें भी इमरान हाश्मी थे और इसके भी गाने अच्छे थे next जो उनकी movie आई थी जिसने मोहित सूरी को एक star बना दिया वो थी murder 2 and murder 2 ने मोहित को इसलिए star बना दिया क्योंकि murder 2 बहुत ही box office पे अच्छा कमाई थी और वो उस साल की one of the highest grossing movies थी ये एक horror psychological thriller movie थी जिसमें इमरान हाश्मी थे और साथ में उनके जैकलीद फर्नांडेस भी थी जिसमें एक evil psycho killer is on the loose जो की girls को kidnap करके उनका murder ही कर देता था और इमरान हाश्मी को उसे chase करना था और ये movie थोड़ी horror और psycho type की थी और ये एक Korean movie है The Chaser उससे inspired थी उससे उसका ही remake थी next movie थी उनकी आश्की 2 इस movie ने पूरा game ही बदल दिया और आश्की 2 हर इंसान जितने भी लोगों ने देखी है सब लोग आश्की 2 को approach करते हैं चाहे वो उसके गाने हो चाहे वो उसके dialogues हो चाहे वो राहुल जैकर की जो उस movie में बरबादी दिखाई गई है और अदिती का उसके प्रती जो आरोही का स्वरी जो लगाओ है जो ये दिखाया गया ये emotional drama दिखाया गया है वो बहुत ही unique था और ये एक movie है A Star Is Born उससे inspired थी वैसे A Star Is Born के बहुत सारा remake बन चुके हैं और last remake बना था Bradley Cooper and Lady Gaga starring और आश्की 2 तो hit थी next उनकी movie आई थी एक villains starring Shraddha Kapoor, सिधात Malotra and हमारे सबसे अच्छे comedian Mr. Ritej Deshmukh जो की इस movie में एक psycho killer बने थे और हमारे सिधात Malotra साव एकड़म angry young man बने थे जो की Shraddha Kapoor का बदला लेते हैं उससे और ये movie भी box office पे hit साबित हुई थी ये बाला जी टेले फिल्म्स ने प्रड्यूस की थी, एकता कपूर ने प्रड्यूस की थी next मोहित की जो movie थी वो थी और ये एक South Korean movie I Saw The Devil है उसका remake थी next जो मोहित की movie थी वो थी हमारी अधूरी कहानी और हमारी अधूरी कहानी ये आये back to wishes films और इसको Fox ने भी शायद मिलके produce किया था और ये एक real life कहानी थी भट साब के mom dad की love story कह रहे है उसके उपर बनी थी पर ये movie box office पे कुछ अतना कमाल नहीं दिखा पाई थी but still मैंने ये movie देखी है and it's a really one time watch you know it's it's ठीक है एक बार आप देख सकते हो next movie थी मोहित ने मोहित ने इस बार फिर से एक्रा कपूर और चेतन भगत के साथ collaborate किया और उन्होंने निकाला half girlfriend उन्होंने बनाई starring अर्जुन कपूर and श्रद्दा कपूर और ये movie box office पे ठीक ठाक थी hit थी next last but not the least जो इनकी latest movie है वो है मलंग starring आदित्य रोय कपूर, कुनाल खेमूर, दिशा पाटनी and अनिल कपूर और मलंग काफी stylish मुझे तो मलंग style over substance movie लगी you know काफी stylish लगी मुझे जिससाबसे वो shot की गई थी you know और उसकी lighting and इस movie देखने में काफी सुन्दर थी और Ellie Avram का भी character मुझे बहुत अच्छा लगा था but still अभी तक लोग पता नहीं लगा पाए है कि मलंग किस movie से copied या inspired है किस Korean movie से but मैंने अभी Johnny Depp की एक movie देखी है उसका नाम है Blow so मुझे लगता है मलंग का थोड़ा बहुत concept और थोड़े बहुत scenes Blow से inspired है क्योंकि एक scene मैंने एक डम similar ढूंड लिया Blow में जो मलंग में था so मुझे लगता है मलंग का concept उसी movie से inspired है क्योंकि Blow is a drugs crime movie और मलंग भी थोड़ी बहुत drugs crime movie है so ये थी मोहित की पूरी filmography और मलंग भी box office पे hit है hit साबित है T series ने इसे Northern Lights ने मिलके इसे produce किया था और यश्राज ने इसे distribute किया था future projects की अगर बात की जाये तो मोहित बना रहे है एक villain returns T series उसे produce कर रही है और साथ में वो मलंग 2 भी लिख रहे है so ये थी पूरी journey about मोहित सूरी और आप बताईए आपको इन में से कौन सी movie अच्छी लगती है और मेरा चैनल जल्दी से subscribe कर दीजेए okay guys take care lots of love and last but not the least मोहित सूरी की एक underrated movie के बारे में बात करना चाहूंगा वो है आवारापन released in 2007 starring इमरान हाश्मी, शाद रंधावा and अश्टोश राणा basically ये मोहित सूरी की film box office पे तो उतना कमाल नहीं कर पाई थी but इसे मोहित सूरी और इमरान हाश्मी की one of the most underrated movies and one of the best movies में इसको consider किया जाता है ये भी एक Korean movie का remake है जिसका नाम है A Bitter Sweet Life और आवारापन के भी गाने बहुत awesome थे और इसकी story बहुत ही unique है और आज भी इस movies के जिन लोगों ने इस movie को देखा है वो इसके really fan है और इसे really appreciate करते है so ये था my take on Mohit Suri's movies आप बताईए आप की इन में से कौन सी favorite थी and please do subscribe and take good care of yourself thank you guys lots of love